हेलो स्टुडेंट्स इस वीडियो में हम लोग exercise 1.2 के question number 5 को solve करेंगे question number 5 में है check whether 6 raise to the power n can end with the digit 0 for any natural number n जब चेक करना है कि जो 6 का power n नमबर दिया है वो 0 से end होगा की नहीं तो कोई भी number 0 से end होता है जब वो 10 से क्या हो डिवीज बूलो मतलब उसके factor में 2 और 5 हो तो यहां लिखेंगे कि we know that we know that any number any number ends with 0 it is divisible by 10 कोई भी number जो 0 से end करेगा वो 10 से क्या होगा डिवीज बूलोगा अब इसको आगे लिखेंगे in other word it is divisible by 2 and 5 मतलब जो number 10 से divisible होगा वो 2 से भी divisible होगा और 5 से भी divisible होगा मिन्स इसके factor में 2 और 5 आएगा तो यहां जो number दिया हुआ 6 raise to the power n इसको चेक कर लेंगे 6 raise to the power n तो 6 का factor करेंगे तो 2 और 3 होगा तो लिखेंगे 2 into 3 raise to the power n मिन्स 6 raise to the power n का factor में केवल 2 है और 3 है 5 नहीं है मतलब 2 और 5 का पेर नहीं बन रहा है तो लिखेंगे in 6 raise to the power n no pair of 2 and 5 मतलब 6 raise to the power n में 2 और 5 का क्या है पेर नहीं है हेंस इसलिए यह जो नंबर होगा वो 0 से क्या होगा इंड नहीं करेंगा हेंस 6 raise to the power n is not end with 0 मिन्स यह नंबर 0 से क्या होगा इंड नहीं होगा क्या होगा